तो इस वीडियो से हम देखेंगे Associativity वाली प्रॉपर्टी। तो जिनको नहीं पता उनको बता दूं, हम लोग class 12th का chapter 1 डिस्कस कर रहे हैं और उसमें हमने स्टार्ट किया था Binary Operation, उसके बाद हमने commutativity देखा था। अब इस वीडियो में हम Associativity देखेंगे। तो जिन्होंने ये दो वीडियोस नहीं देखी हैं वो पहले इनको जरूर देखें, फिर इस वीडियो पे आए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब Binary Operation स्टार, कोई भी Binary Operation स्टार, इसको हम एसोसिएटिव तब बोलेंगे जब A star B star C equal to A star B star C। अब यहाँ पे A star B star C A B C एक ही लाइन में है, लेकिन इनमें डिफरेंस है। फर्स्ट वाले केस में हम ए और बी को पहले एसोसिएट कर रहे हैं और सेकंड वाले केस में हम बी और सी को पहले एसोसिएट कर रहे हैं। मतलब इस वाले केस में ए और बी का association पहले हो रहा है, फिर उसका जो रिजल्ट आएगा उसका हम ऑपरे-, Binary Operation करेंगे सी के साथ। और इस वाले केस में बी और सी का association पहले हो रहा है और इसका जो रिजल्ट आएगा उसका हम Binary Operation करेंगे ए के साथ। तो अगर ये दोनों चीज इक्वल आ जाती हैं तो हम कह सकते हैं जो Binary Operation हमको गिवन है स्टार वो कैसा है, एसोसिएटिव है। और इसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं Associativity. एक एग्जांपल की हेल्प से समझते हैं इसको। तो इस एग्जांपल में हमको चेक करना है कि ये स्टार एसोसिएटिव है या नहीं है, ठीक है। और किस तरह गिवन है, A star B equal to A plus two B. ये आपको गिवन है कि स्टार का मतलब क्या है। जैसे अगर ये पी स्टार क्यू होता तो इसको हम लिखते P plus two Q. I hope आप ये चीज़ में कंफ्यूजन नहीं रहा होगा आपको। तो कैसे करेंगे डिस्कस इसकी Associativity? तो यहाँ पे Associativity चेक करने के लिए हमको कोई नंबर्स लेने पड़ेंगे रियल नंबर में से। Commutative में हम क्या करते थे, हम ए और बी दो नंबर लेते थे, लेकिन एसोसिएटिव में हम यहाँ पे तीन नंबर लेंगे, ए बी और सी। तो A equal to three, B equal to four, C equal to five, ये हमने नंबर्स ले लिए। अब हम दोनों साइड का एल एच एस और आर एच एस दोनों साइड को चेक करेंगे। तो एल एच एस में हमको करना है ए स्टार बी पहले, फिर उसका स्टार करना है सी के साथ। तो ए स्टार बी बोले तो three star four, three star four को करना है पहले सॉल्व और उसके बाद सॉल्व करना है फाइव के साथ। और आर एच एस में हमको बी स्टार सी को पहले करना है, मीन्स फोर स्टार फाइव को आपको पहले सॉल्व करना है और उसके बाद आपको ए स्टार से इसे ऑपरेट करना है, बोले तो थ्री से ऑपरेट करना है। अब यहाँ पे थ्री स्टार फोर क्या होगा, ए स्टार बी है ए प्लस टू बी, तो थ्री स्टार फोर क्या होगा, थ्री प्लस टू इंटू फोर। तो ये कितना आता है, ये आता है आपका एट और थ्री इलेवन, तो ये आपका आता है इलेवन। तो थ्री स्टार फोर इलेवन आ गया और स्टार फाइव ऑलरेडी साथ में चल ही रहा है। सिमिलरली यहाँ पे आप थ्री स्टार तो एज इट इज लिखोगे और फोर स्टार फाइव को आप सॉल्व करोगे। ए स्टार बी मतलब होता है ए प्लस टू बी, तो फोर स्टार फाइव मतलब होता है फोर प्लस टू इंटू फाइव, तो ये कितना आएगा आपका ten plus four is equal to fourteen, तो ये होगा थ्री स्टार फोर्टीन। अब इन दोनों को फर्दर सॉल्व करते हैं। इलेवन स्टार फाइव आपका होगा A plus two B, eleven plus two into five, और ये होगा three plus two into fourteen, तो ये कितना आएगा फाइव टू ज़ा टेन, टेन प्लस इलेवन थर्टी वन, और ये कितना आएगा फोर्टीन टू ज़ा twenty eight plus three thirty one. तो इस हिसाब से आपका ये ऑपरेशन कैसा हो रहा है, एसोसिएटिव हो रहा है। तो यहाँ पे तो एसोसिएटिव हो रहा है, तो क्या हम बोल सकते हैं ये एसोसिएटिव है? नहीं, नहीं, नहीं दोस्तों, क्योंकि मैंने जानबूझ के ऐसा एग्जाम्पल लिया था जिसपे ये कंडीशन आपकी सेटिस्फाई करे। तो हम किसी भी ऑपरेटर को एसोसिएटिव तब बोलेंगे तब वो हर एक एग्जाम्पल के लिए ट्रू प्रूव करे। यहाँ पे थ्री फोर फाइव के लिए तो आपका आंसर सेम आ रहा है, तो क्या अलग वैल्यू के लिए अलग आएगा क्या? तो आप खुद देखो यहाँ पे। अब हम कुछ अलग लेते हैं, हम थ्री फोर फाइव की जगह लेते हैं टू थ्री फोर। तो देखो यहाँ पे मैंने ए बी सी की वैल्यू टू थ्री फोर ली, तो यहाँ पे क्या होता है, जब सबसे पहले आप करोगे two star three, two star three बोले तो two plus twice of three means ये आपका एट आएगा, एट स्टार फोर। अब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो आएगा eight plus twice of four which is eight, eight plus eight sixteen आ रहा है इस केस में आपका आंसर। और इस केस में आप चेक करिए two star as it is, आप थ्री स्टार फोर को पहले सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा three plus twice of four which is eleven, और यहाँ पे आप टू इन स्टार इलेवन करोगे तो two plus twice of two plus twice of eleven which is twenty two, तो ये आपका ट्वेंटी फोर आएगा। तो देखिए क्लियरली यहाँ पे आपका एल एच एस और आर एच एस सेम नहीं है। तो हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं, हम कह सकते हैं कि ये स्टार जो ऑपरेशन है ये आपका एसोसिएटिव नहीं है। लेकिन सर पिछले वाले में तो एसोसिएटिव था, तो क्या हम एक एग्जाम्पल को लेके ये कंक्लूड कर सकते हैं? तो इसका आंसर है नहीं, हम एक एग्जाम्पल को लेके कंक्लूड नहीं कर सकते। हमको किसी भी चीज़ को अगर ट्रू प्रूव करना है तो वो सभी के लिए ट्रू होना चाहिए, लेकिन अगर फॉल्स प्रूव करना है तो अगर एक एग्जाम्पल फॉल्स कर दिया तो वो पूरा फॉल्स हो जाएगा। तो आप एक एग्जाम्पल को लेके ये कंक्लूड नहीं करना कि ये ट्रू है, आप दूसरा डिफरेंट एग्जाम्पल लेके देखो, आपको सेकंड टाइम में तो ऐसा एग्जाम्पल मिल ही जाएगा जिसके लिए फॉल्स होगा, राइट। ओके, अब बात कर लेते हैं आपके बेसिक Operations जैसे कि प्लस माइनस इंटू डिवाइड। क्या ये बेसिक Operations एसोसिएटिव होते हैं? तो देखो क्या च-, इसमें हम क्या देखेंगे, अगर प्लस को हमको एसोसिएटिव प्रूव करना है तो हम ये चेक करेंगे कि A plus B plus C आपका इक्वल आता है A plus B plus C के। अब यहाँ पे ए बी सी सेम है, फर्स्ट वाले केस में हम बी प्लस सी को, बी और सी को पहले ऐड कर रहे हैं और सेकंड वाले केस में हम ए और बी को पहले ऐड कर रहे हैं फिर सी को ऐड कर रहे हैं। तो ऑब्वियस है यहाँ पे आप तीन नंबर को किसी भी तरह ऐड करो आंसर आपका सेम आएगा। तो आपका जो प्लस ऑपरेशन है वो आपका एसोसिएटिव होता है, राइट। यहाँ पे आप रियल नंबर ले सकते हो, डोमेन और codomain, R cross R to R.
सिमिलरली मल्टीप्लाई के केस में भी आपका, आप कैसे भी मल्टीप्लाई करो तीन नंबर को किसी भी ऑर्डर में, आपका जो आंसर है वो आपका सेम ही आएगा। ए, ए, ये multiply A into B into C, तो ये भी आपका एसोसिएटिव होता है। लेकिन अगर हम बात करें माइनस की, तो क्या ये एसोसिएटिव होता है? इसको चेक करते हैं अभी। यहाँ पे A minus B minus C ये इक्वल आना चाहिए आपका, ए माइनस बी पहले करेंगे और माइनस सी पहले करेंगे। इसके लिए हम एग्जांपल वही ले लेते हैं, ए इक्वल टू टू ले लेते हैं, बी इक्वल टू थ्री ले लेते हैं और सी इक्वल टू फोर ले लेते हैं। अब यहाँ से एल एच एस को निकालते हैं। एल एच एस क्या आता है? एल एच एस आएगा आपका टू माइनस ब्रैकेट में थ्री माइनस फोर और आर एच एस आपका आएगा टू माइनस थ्री ब्रैकेट में और माइनस का फोर बाहर। तो ये कितना आएगा आपका? ये आएगा आपका two minus minus one which is कितना आएगा? ये थ्री आएगा आपका। अब इसको देख लेते हैं, ये टू माइनस थ्री कितना होगा? ये माइनस वन होगा, माइनस फोर होगा, ये आपका माइनस फाइव आएगा। तो देखो ये थ्री आ रहा है, ये माइनस फाइव आ रहा है, आपके इक्वल नहीं आया ना, नॉट इक्वल, तो ये आपका माइनस जो है आपका वो एसोसिएटिव नहीं होता। सिमिलरली आप डिवाइड को भी प्रूव सक-, प्रूव कर सकते हो, कोई भी तीन नंबर ले लो, उनको इस तरह करो, पहले आप A divide B divide C करो, पहले बी डिवाइड सी करो, फिर ए के साथ डिवाइड करो और फिर आप चेक करो ए डिवाइड बी को पहले करो और फिर डिवाइड सी को बाद में करो, तो ये भी आपका एसोसिएटिव नहीं होगा। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जिसमें हम बात कर रहे होंगे आइडेंटिटी और Inverse element की, और उसके बाद सीधा इसकी एक्सरसाइज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करके इस चैप्टर को हम फिनिश कर देंगे और इसके बाद नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। आपको अनाउंसमेंट मिल ही जाएगी कौन सा स्टार्ट होगा। So thank you for watching this video. अपना ध्यान रखो, अपने परिवार का ध्यान रखो और हेल्दी रहो। Thank you.